ऑनेस्टली मुझे नहीं लगता कि अगर jet airways बंद ना होती और इतनी टफ सिचुएशन ना पड़ती तो भी मैं ये सब कुछ कर पाता। मैं शायद jet airways का बंद होना मेरे लिए आ, वैसे jet airways का बंद होना सही था तो नहीं, बट हाँ शायद मेरे लिए आ, ये एक अपॉर्चुनिटी हो गई ताकि मुझे पता चल पाया काफ़ी सारी नई चीज़ों के बारे में। अगर मेरे पास इतना टाइम नहीं होता तो मैं कभी शायद उन चीज़ों को एक्सप्लोर कर ही नहीं पाता। पर चलो, भगवान जो सोचता है अच्छे के लिए सोचता है, और मैं हमेशा यही सोचता हूँ कि भगवान हमसे तो बेहतर ही सोच लेता है ना। तो ठीक है, जो हुआ सो हुआ, अच्छा हुआ। हाय, मेरा नाम है Ravi tyagi और मैं आज आपके सामने आया हूँ एक गुड न्यूज़ लेके और एक बैड न्यूज़ लेके। पहले हम बैड न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं बिकॉज वो इतनी बैड नहीं है। जैसे कि आप जानते ही हैं, इस चैनल पे मैं पहले सिर्फ वाइन एंड फूड की ही वीडियो डालता था, तो और ज़्यादातर जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो भी वाइन लवर्स हैं। तो यार मैं उन लोगों से दिल से माफ़ी मांगना चाहूँगा आपका दिल तोड़ने के लिए कि अब मैं अपने इस चैनल पे वाइन रेसिपीज लेके नहीं आने वाला हूँ। इसके पीछे भी एक रीज़न है। इसको बताने के लिए आपको ना थोड़ा सा मेरे साथ फ्लैशबैक में चलना पड़ेगा। मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली मेरी ये कहानी शुरू होती है मेरी गलतफहमी से, और uh, मेरी गलतफहमी शुरू होती है 2007 से। 2007 में एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद मैंने मेरी पहली बार सहारा एयरलाइंस में जॉब लगी। मैं बड़ा खुश हो गया, मुझे लगा मैं मैं हो गया सेट, मेरे को यही फीलिंग आई। और मुझसे ज़्यादा खुश तो मेरे घर वाले हो गए बिकॉज उनको लगा कि भाई हमारा खोटा सिक्का चल गया। <laughs> खैर, लेकिन ये खुशी बहुत ज़्यादा टाइम की नहीं रही बिकॉज अगले ही साल सहारा एयरलाइंस क्लोज हो गई। बट अच्छी बात ये रही कि उसको jet airways ने एक्वायर कर लिया। अब jet airways ने जब उसको एक्वायर कर लिया, हम और ज़्यादा खुश हो गए इससे। हमें लगा कि यार इंडिया की सबसे बड़ी और सबसे स्टेबल एयरलाइंस में अब मैं आ चुका हूँ, तो अब हमारा फ्यूचर बिल्कुल पूरी तरीके से सिक्योर है। और ये सोच के जिंदगी गुजर रही थी, ठीक ठाक चल रही थी कि 2019 में jet airways भी एक लड़की की तरह, पता है, बेवफा लड़की की तरह बेवफाई करके चली गई। अभी ये बात मैं आपको थोड़ा फनी वे में बता रहा हूँ, बट ये बिल्कुल भी फनी नहीं था बिकॉज jet airways के closure के बाद 25,000 एम्प्लॉयज उसके रोड पे आ गए थे। सबके सर पे लोन्स थे, क्रेडिट कार्ड्स थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, जैसे हर आम इंसान की होती है कि भाई इस मंथ सैलरी जितनी आएगी उस हिसाब से उसके एक्सपेंसेस होते हैं। इसी तरीके से हम सबकी लाइफ एकदम से पूरी तरीके से हिल गई। अब ये नहीं समझ में आ रहा था कि अब जेट बंद होगी तो अब करना क्या है। तो मेरे सामने दो ऑप्शन थे।
पहला ऑप्शन था मैं किसी एयरलाइंस को ज्वाइन करके फिर नया सफर स्टार्ट करूं, या दूसरा ऑप्शन था कि इस रैट रेस से बाहर निकल के मैं कुछ और ट्राई करूं जो कि मेरा हो, जिसमें सिक्योरिटी हो एक समय बाद और सेफ्टी हो, जिसका कंट्रोल मेरे हाथ में हो। बिकॉज जॉब में किसी भी चीज का कंट्रोल मेरे हाथ में नहीं था, कब मेरे को पैसे मिलेंगे, कब मैं ऑफिस जाऊंगा। I don't want to make it lengthy. इसके बाद मैंने बहुत सारे ट्रेडिशनल वे से मैंने सोचा कि क्या कौन सा बिजनेस स्टार्ट किया जाए। मैंने राइस का होलसेल का भी काम किया, उसके बाद मैंने कपड़े भी बेचे और स्टॉल लगा के मार्केट में महिपालपुर में बहुत सारे काम किए। और काम एक साल हाथ पैर मारने के बाद मुझे लगा कि अब मेरी समझ में आ गया मुझे क्या करना है। मैंने सोचा था कि मैं किड्स वेयर की एक अपनी शॉप ओपन करने वाला हूं और बहुत बढ़िया तरीके से उसको चलाने वाला हूं। लेकिन फिर आ गया ट्वेंटी ट्वेंटी। ट्वेंटी ट्वेंटी सबके लिए शौक था क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी में हम सब अपने घर में लॉक था। <laughs> अब उस वक्त सबके पास मेरे ख्याल से टाइम ही टाइम था और सोचने के लिए ही टाइम था। अब मेरे पास तो जॉब वॉब कुछ थी नहीं, तो सोचने में ही लगा रहा, मैं चीजों को ढूंढता रहा कि अब क्या किया जाए। और सबसे बड़ा चैलेंज था कि जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ किया जाए, बिकॉज मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं अब किसी काम में लगा के फिर दोबारा से मतलब रिस्क लूं। And literally finally I landed in a digital world. मैंने अपना सबसे पहले, आपको पता है, मैंने अपना सबसे पहले यूट्यूब चैनल बनाया। यूट्यूब चैनल बनाने के बाद, पहले बना भी नहीं यूट्यूब चैनल इतनी जल्दी, मेरे को लगा कि यूट्यूब चैनल बनाया जाए तो किस टॉपिक पे बनाया जाए। तो मैंने काफी सारी वीडियोस देखी कि किस तरीके से कौन से टॉपिक पे मेरे को करना चाहिए। सब बोलते थे कि भाई अपने पैशन, जो जिस चीज के लिए आप पैशनेट हो वो करो। एंड लिटरली इतने साल, ग्यारह साल जॉब करते करते मैं, मुझे नहीं पता था मेरा सारे पैशन जो थे। Earlier I was a very good singer, मेरे स्कूल में मैं एक बहुत अच्छा सिंगर भी था, आई वॉज अ कंपोजर, मैंने कुछ सॉन्ग्स भी लिखे थे। बट अब मुझे नहीं लगता था कि अब वो मेरा पैशन रह गया है, बिकॉज बहुत ब्रेक हो गया था, बहुत लंबा ब्रेक हो गया था जब से मैंने गाना नहीं गाया, जब से मैंने कुछ ऐसे किया नहीं। देन आई थॉट कि कुछ और जिस जो मैं करता रह सकूं। फिर मेरे सब दिमाग में सिंपल वाइन का आइडिया आया। मेरे को मेरे को ना अपना फेस दिखाना पड़ेगा ना कुछ करना पड़ेगा, बस जस्ट लोगों को भी किसी के फेस से इंटरेस्ट नहीं है, जिसको वाइन पीना है ना, he just want to know the recipe, और उसको रेसिपी बता दी तो ठीक है। मैंने ऐसा किया और लिटरली ऐसा हुआ भी। मेरा वाइन की वीडियोस पे you know अभी तक मतलब थाउजेंड में व्यूज हैं, बाकी और जो खाने की चीजें हैं उन पे कोई व्यूज नहीं मिलेंगे आपको, लेकिन हाँ मेरी सारी वाइन्स में मतलब थाउजेंड में व्यूज आते हैं।
अपने यूट्यूब चैनल को ही ग्रो करने के लिए मैं इसके और डीप में जाने लगा। एंड लिटरली मैं जाते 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 मुझे पता चला कि यार ये समुंदर है, इसके अंदर बहुत कुछ है मतलब और लिटरली मुझे इस दुनिया के बारे में कुछ पता ही नहीं था। इतनी सारी चीज़ें हैं, बिना किसी बड़े ऑफिस के, बिना किसी सेटअप के, बिना किसी कैपिटल के आप जीरो से अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं online, घर पे बैठे बैठे, और आप पूरी दुनिया में बेच सकते हैं। बट कैसे, ये नहीं पता था, ये फिर से क्वेश्चन मार्क था मेरे सामने। तो मैंने उन चीज़ों को एक्सप्लोर करता रहा, करता रहा, करता रहा। एंड एंड फाइनली कुछ बार uh, मतलब फेल होने के बाद uh, uh, मैंने फाइनली एक वेबसाइट बनाई जिसमें मैंने 25 डेज के अंदर तीन लाख पंद्रह हजार रुपए कमाए।
चलिए मैं आपको अपना डैशबोर्ड भी दिखा देता हूँ। ये मेरा डैशबोर्ड है शॉपिफाई का, जिसमें मैंने एक नवंबर से लेकर तीस नवंबर के बीच में अपने ऐड चलाए थे, तो उसमें मेरी तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये की सेल हुई थी। मैं एक बार आपको वन से ट्वेंटी मतलब ऐसे भी करके दिखा देता हूँ ताकि समझ में आए आपको। ये तो सिर्फ ट्वेंटी का हो गया, ट्वेंटी को मेरी इतनी सेल थी, अगर इसको वन से ट्वेंटी किया जाए तो एक लाख सात हज़ार रुपये सेल थी। और इसी को अगर मैं पूरे मंथ का करता हूँ तो आप देख सकते हैं यही तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये ये मेरी सेल थी। <clears throat> अब देखिए मैं प्लीज़ आप इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसमें मुझे कोई गलत ना समझें। इसको दिखाने के पीछे बस एक एक रीज़न है कि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर ये मैं कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा इंसान जिसने अपनी ज़िंदगी में कभी इससे पहले अपना रिज्यूम भी ना बनाया हो और बाद में सीख सीख के वेबसाइट बना के ये इनकम की है अपनी, तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं मेरे ख्याल से वो सारे के सारे लोग इस काम को कर सकते हैं। बस आपको कोई बताने वाला होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें कैसे की जाती हैं, कि अब ऐसे करो, अब ऐसे करो, अब ऐसे करो। अगर आप ये सीख गए, समझ गए, तो ये बहुत ईजी है। लाइक मेरे को आज अब इतना फेल होने के बाद, इतनी ठोकरें खाने के बाद अब ये ईजी लगने लगा है। मुझे लगता है मैं किसी की भी अब कोई भी प्रोडक्ट निकाल के online बेच सेल कर सकता हूँ। तो अगर आप ये, और दूसरी बात एक मेन चीज़ कि मैं ये भी बता देता हूँ आपको कि ये जो आप डैशबोर्ड में देख रहे हैं तीन लाख पंद्रह हज़ार, ये मेरा प्रॉफिट नहीं है, इसके अंदर मेरे एक्सपेंसेस भी हैं, मेरी मार्केटिंग कॉस्ट, मेरे प्रोडक्ट कॉस्ट, ये सारी चीज़ें हैं। इन सबको बताने के लिए मेरे को एक अलग वीडियो मैं बना दूंगा अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हैं। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप जानना चाहते हैं। मैं आपके लिए एक अलग वीडियो लेके आऊँगा इन सब के लिए।
एंड uh, अब आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ना ये सारी चीजें, आपको क्या लेना देना है, मैंने क्या कमाया क्या नहीं कमाया। एक्चुअली ये कहानी मेरी नहीं, मेरे जैसे बहुत सारे लोगों की है जो, uh, जिनकी जॉब जा चुकी है या बहुत टाइम से जिन पे जॉब ही नहीं है और वो उनको दे हैव नो आइडिया कि अब करना क्या है। तो मैं अब मेरा गोल है कि मैं चाहता हूं कि मैं काफी सारे लोगों की जो फंसे हुए ना उन लोगों की हेल्प करूं। यार लिटरली अगर आपको कोई बताने वाला मिल जाए कि करना एग्जैक्टली क्या है, करना क्या है एग्जैक्टली, तो ये सारी चीजें हो सकती हैं। तो अगर आपको लगता है कि जो मैं कर रहा हूँ वो ठीक है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आप जब वो जानने के लिए और सीखने के लिए इंटरेस्टेड हैं या नहीं हैं। मैं अपने इस चैनल पे अब लर्निंग के बारे में, स्किल डेवलपमेंट के बारे में और पैसा, पैसे के बारे में बेसिकली जो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है। मतलब लिटरली यार हमें इतना स्कूल में पढ़ाया, इतना कॉलेज में पढ़ाया और हम सब पैसा कमाना चाहते थे और हमें पैसा कमाने के बारे में किसी ने कुछ नहीं पढ़ाया। तो लिटरली अब पैसा कैसे कमाया जाता है ये सीखने के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताइए। मैं आपको इस अपने इस चैनल पे डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, ब्लॉगिंग के बारे में, dropshipping के बारे में, एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में, एनएफटीज के बारे में, स्टॉक मार्केट के बारे में, सब के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। जो मुझे आता है वो मैं आपको बताऊंगा और जो मुझे नहीं आता ना वो मैं आपको सीख के बताऊंगा। लेकिन अब इस सफर को यादगार बनाते हैं और साथ मिलकर सफर को पूरा करते हैं। तो अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, शब्बा खैर।